हाई फ्रेंग्स वेंकम टू गिजिस्कूल आज हम वेरी इंपॉर्टन मैंस कोश्चन्स फॉर्बोगें काम की सीरीज को आगे बढ़ाएंगे यह हमारी 11 वीडियो है इसके पहले मैं 10 वीडियों गाँ चुका हूँ अगर आपने उन्हें नहीं देखा तो आई रेकमेंड कि आप उन्हें भी देख नीजिएगा क्यूंकि वह बहुत इंपॉर्टन कोश्चन्स है और पेपर में आ चुके हैं चलिए सौंग करते हैं को तो कोश्चन्स में निखा आपने के स्क्व Protest एक होंगे जो स्वेसिए वहनों की हमें तो पढ़ाया ही नहीं गया हमें तो कुल व्हें रुख जलन को केश्च करें ठीक है, वो theorem थी हमारी factor theorem, नाम याद करने यह क्या है, factor theorem, ठीक है, अब इस theorem को कैसी यूज़ करेंगे, इसमें एगरते हैं, हम S की कोई value लेक्ट करते हैं, ठीक है, और अगर S की value लेक्ट करने से जो हमारा result है, वो 0 आता है, तो जो S की value होती है, वो हमारा factor बन जाती है, अब हमारे पास इस case में, जो मारा PX है, ठीक है, हमारी जो polynomial है, वो कितना है, SQ plus 6 square plus 9x plus 6, क्योंकि यह सब plus में है, तो मुझे S की value माइनस में लेक्ट नहीं पढ़ेगी, तो कि अगर मैं plus में रखता हूग S की value, तो answer 0 नहीं आएगा, तो मैं क्या करूँगा यहाँगा यहाँ next is sequence minus 1, ठीक है, अब इस case में, जब मैंने minus 1 रखा, तो क्या क्या आएगा, देखिए, minus 1 का home cube, plus 6 into minus 1 का home square, plus 11 into minus 1, plus 6, ठीक है, जब इसी minus digit का, आप cube करते है, तो minus 1 हो जाएगा यहाँपे, जब भी आप minus, किसी भी minus digit का square करते है, तो minus आता है, दो इस, रिषिस बन हो जाएगा, और यहाँपे minus 11 plus 6 हो गया, ठीक है, यहाँपे minus 1 plus 6, minus 11 plus 6, minus 11, और माइनस मन क्या होएगा माइनस क्वेंज और यह सिसको सिसकतना होएगा क्वेंज ठीक है और यह का इनल तो क्या है गाएगा 0 इसका मतलब क्या है कि इसका क्या है यह 0 बड़ क्योंकि यह क्योंकि यह क्योंकि इसका मतलब क्या होगा कि इसमें 3 0 होंगे तो अभी तो मारे पास एक जीरो आया है मैं एक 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 माइनस क्या निसकता हूँ क्योंकि मैंने माइनस क्यां गया माइनस था यहां क्योंकि हो गया तो तो मैं एक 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 निसकता हूँ एक फैक्टर इसका मैं गया है कि एक फैक्टर है इसका अब मैं करूंगा अब मैं जो पी एस है ना जो हमें वैंडियू दे रखी है उस वैंडियू को हमारे इस नए फ तो यहां पर क्या आएगा यहां पर हमाना आएगा s2 फिर यहां पर आएगा यहां पर आएगा 5s2 फिर यहां पर क्या आएगा 5s2 फिर यहां पर क्या निचे कर देंगे यहां पर minus sign ,cancel नोगे आएगा 11s में सी यहां 5s नोगे उटा आएगा 6sys और यह तो यहां निचे आएगा अब हम एटो फिस करेंगे तो क्या आएगा 6s फिस यहां आएगा 6s प्लस 6 किसा अगई, यह आगा यहां आए特別 यह minus यह minus टैंस नोग हो गया थेंसनों हो गया जो घ्रो अब यह हमारा qrs क्यों आए फीटंट गया इस question को हम देखेंगे इस question को हम देखेंगे हमारे question क्या एक स्वेयर दस फाइब एस अग्डा यही है हमारे question अब हम इसको फैक्राइज करेंगे इसको यहां kitaiken है तो हम किसी methods करई सुखते हैं तो मैं निशत आओ 3x सब्सक्राइब और भी बहुत मैं चूज कर रहा हूं वह अभी किने सब्सक्राइब करने पर दो फैकर आते हैं तो और थ्री क्लिका अभी तो अभी तो हमारे टाल आगे पर श किने सब्सक्राइब है परेड़ा आभरो थ्युआप हं तो हमारे प्लेक्वा प्लेटो नीदे डिया चाह बचानवा आपि प्लिए फिर क्या आगया आपका S2 and S3 तो अभी तो हमारे यह factors आगये क्या आगया हमारे यह factors कि अब factors तो आगए पहना factor हमारा S1 equal 0 तो S equal क्या हुआ इसके हमने क्या हो गया alpha इसके हमने alpha क्या है बाल ने हमने गामा डिया अभी हमने question में 0 तो निकांगे किया बग अभी हमें verify the relationship between the 0 and the coefficients करना है तो यहाँ पे हम relationship between coefficients and 0 किया यह करेंगे तो चलिए song करते हैं से यहाँ पेश ठीक कर देते हैं पहला relationship जो आता है वो होता है sum का तो अन्फा plus b का अपनेश गामा शुक भी equal to minus b upon a अब हम nhs नेंगे, nhs होता है अन्फा plus b का गामा अन्फा क्या है हमारा, अन्फा हमारा minus 1 है गामा हमारा minus 2 है और यहाँ पे 2 minutes minus 2 है, गामा हमारा minus 3 है क्या आगया? minus 3, minus 3, क्या आगया? minus 6, ठीक है? अन्फा में क्या होगा? अन्फा में बात करूँ, तो minus b upon में a कहा है यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे देखू इसको तो यहाँ पे a हमारा 1 है, ठीक है? एक काम करता हूँ, मैं वहाँ पे देता हूँ आपकामने तो अगर पराश हूँ जाएगा इस जो पर्गिनावमें में दे रखा है x3, minus 6 स्क्वार, minus 9x, minus 6 यहाँ पे a हमारा 1 है, b हमारा 6 है, ठीक है? c हमारा 11 है, और d हमारा 6 है, ओके? यह coefficient होते है, समझाब बात को? तो minus b upon a कहा है, minus b upon a कहा है b क्या है, minus 6 को याएगा न, और a क्या है 1 तो क्या आ गया? minus 6, इसका मतलब क्या है? therefore, nhs equal rhs अभी सिर्फ a condition से रिखाई हुई है, ठीक है? अभी सिर्फ a condition हुई है दूसरा होता है, alpha b ka plus b ka gamma plus gamma alpha should be equal to c upon a, ठीक है? alpha यह तो मिला क्या होगा? minus 1 into minus 2 ठीक है अजर मैं यहाँ पर nhs की बात करता हूँ तो ठीक है? nhs की बात करें अभी यहाँ पर rhs को भी छोड़ देते हैं ठीक है? b ka into gamma क्या होगा? minus 2 into minus 3 ठीक है? और यहाँ पर gamma into alpha क्या होगा? minus 3 into minus 1 minus into minus क्या plus आ गया minus 2 into minus क्या plus आ गया plus आ गया यह 11 हो गया अजर मैं rhs की बात करूँ तो यहाँ पर c कितना था हमारा 11 तो 11 upon में 1 कि a की 1 में 1 है therefore nhs अजर में बात करूँ आप इसको में का दे जाए तो therefore nhs equal rs दूसरी condition में हो गया तीसरी condition क्या होती है alpha into b क्या गामा is equal to minus d upon a क्या यह होती है तीसरी condition इस तीसरी condition में क्या करेंगे है वही जो हमने अब तक करते आ रहे nhs equal क्या होगा हमारा alpha into b क्या gamma minus 1 minus 2 minus 2 minus 2 minus 2 और यहाँ पर rhs की बात कर देते है तो rhs में हमारा rhs में minus 3 upon a कहा है 3 यह है और a हमारा यह है तो यहाँ पर हम क्यारेखेंगे minus 6 upon 1 which is minus 6 और मैं इसको मिका दू तो क्या आता है यहाँ पर therefore nhs equal rhs और तीनों की तीनों condition satisfy हो गई इसका main reason क्या है कि हमने जो zeros find out किये है वो सारी zeros correct है इस में इतना ही हाँ मुझे पता है वीडियो बड़ी हो चुकी है काफी बड़ी हो गई है ग्यारा बारा मेनत की हो गई है इसके सॉरी बड़ में चाहता था कि मैं आपको हर्तिक explain करूँ इसके मैंने यह जो मैं हर बात को थोड़ा explain करता हूँ अच्छे की अगर आपको मारी वीडियो अच्छन ली तो प्रीज लाइक करना मत भूगिएगा हमारे चैनल सुब्सक्राइब कर दीजिएगा इसके हमें motivation मिलती है जिससे हम आपके लिए ऐसे ही और काम करते रहे अपने दोस्तों का शेयर करिए उनको भी बताईए इस कोशिल के बारे में थैंक्स पर वांचिन